KHARGONE में 70 वर्षीय बुजुर्ग महिला की संदिग्ध मौत, मृतिका के बेटे ने लूट के बाद हत्या का लगाया आरोप। KHARGONE जिला मुख्यालय पर मेनगांव थाना क्षेत्र के जेतापुर में 70 वर्षीय शकुंतला भालसे का घर पर खून से लथपथ शव मिलने की सूचना पर सनसनी फैल गई। बुजुर्ग महिला घर पर अकेली रहती थी। महिला के शरीर से 3 से 4 लाख रुपए कीमत के गहने और नकदी 20,000 रुपए गायब हैं। एसपी धर्मवीर सिंह, एएसपी मनीष खत्री सहित एफएसएल और डॉग स्क्वाड की टीम भी मौके पर पहुंची। परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। घटना के बाद घर के बाहर भारी भीड़ लग गई। बुजुर्ग महिला की मौत से क्षेत्र में रोष है। एसपी धर्मवीर सिंह का कहना है, एक वृद्ध महिला की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हुई है। फॉरेंसिक सहित हमारी पुलिस की टीम भी आई है। किस प्रकार मौत हुई है अभी ये पोस्टमार्टम के बाद स्पष्ट होगा। लूट को लेकर कहा, सारे तथ्यों को अभी बताना संभव नहीं है। मौके पर चेकिंग कर रहे हैं। पोस्टमार्टम के बाद और परिजनों के स्टेटमेंट के बाद स्थिति स्पष्ट होगी। महिला के बेटे राकेश भालसे का कहना है, मां अकेले रहते थे। सुबह 7:30 बजे फोन आया पड़ोसी का। यहां आकर देखा वे मृत अवस्था में पड़े थे। नाखून से नोचने के निशान है, मुंह में से खून निकल रहा था। गहने भी मिसिंग थे, पैसे भी अलमारी में से गायब थे। लूट हुई है, 3-4 लाख के गहने थे, करीब 20,000 रुपए नकदी थे। लूट के बाद हत्या कर दी है, ऐसा लग रहा है। चौकी पर भी रिपोर्ट दर्ज कराने गया था। जेतापुर पुलिस भी आई थी, जांच कर रहे हैं।
घटना क्या सर, वो यहाँ अकेले रहते थे, मैं पास में इधर जेतापुर में कमला नगर में रहता था। 6:30 बजे 7 बजे मुझे खबर लगी कि वो लोग आपकी दादी पलंग से नीचे गिर गए, भैया जल्दी आ जाओ। तो मैं आया, पलंग के नीचे गिरे हुए थे, मुंह से खून निकल रहा था। थोड़ी देर हाथों में सब ऐसे खरोच के निशान है, ये है सब। उनकी चूड़ियां ले गए, अंगूठियां निकाल ली, गले से सोने की चेन वगैरह थी, सब निकाल।
लूट के
हाँ
बाद हत्या हुई है।
हाँ, ऐसा वो हत्या कब करे अब ये तो हमारा आइडिया नहीं है।
पुलिस पहुंची थी, पुलिस भी पहुंची थी अभी।
हैं? हाँ, पुलिस आ गई, एसपी साहब वगैरह सब आए थे, सब डॉग स्क्वाड भी आया था, सब करके ले गए।
एक वृद्ध महिला की जो एज लगभग 75 ईयर्स है, संदिग्ध परिस्थितियों में डेथ हुई है। इसको पूरी हमारी टीमें आई हुई है, यहाँ पे फॉरेंसिक टीम भी आई हुई है। ये अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही स्पष्ट होगा। सारे पहलुओं पर हम लोग जांच कर रहे हैं। मौके की जांच पुलिस टीम कर रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद और जो परिजन है उनके स्टेटमेंट्स के बाद ही सारी स्थिति स्पष्ट होगी।
DIGIANA news Nimad report, Khargone. Nimad की पल पल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चैनल DIGIANA NEWS NIMAD को सब्सक्राइब जरूर करें।